Top five nymphomaniac films. Nymphomaniac volume one. Nymphomania नाम की बीमारी में महिलाओं में सेक्स की अनियंत्रित इच्छा होती है, जिसे आमतौर पर sex addiction भी कहा जा सकता है। असल में ये टर्म केवल कामुक महिलाओं के लिए ही यूज की जाती है। ये एक ऐसी मानसिक समस्या है जिसमें रोगी सेक्स करने के लिए परेशान रहता है क्योंकि उसको लेकर उसका addiction हद से ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसी महिला को हर दिन सेक्स चाहिए होता है। कई महिलाओं में तो किसी किसी को दिन में कई कई बार सेक्स की लत सताती है। इसी मेडिकल इश्यू को आधार बनाकर दुनिया भर में कई बेहतरीन फिल्में बनाई गई हैं। तो आज लेकर आए हैं हम ऐसी ही पांच बेहतरीन फिल्मों की लिस्ट जिसमें nymphomaniac को मुख्य मुद्दा बनाया गया है। सबसे पहली फिल्म है nymphomaniac वॉल्यूम वन। दो घंटे पचपन मिनट की ये एक यूरोपियन एरोटिक आर्ट फिल्म है जो दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई थी। I am D B पर सिक्स पॉइंट नाइन की रेटिंग वाली इस फिल्म को लार्स वॉन टायर ने डायरेक्ट किया है। फिल्म में Charlotte Gainsbourg, Stellan Skarsgard, Stacy Martin और शिया ला बियाफ ने मुख्य किरदार अदा किए हैं। एक बर्फीली शाम का वक्त होता है। मध्यम आयु वर्ग का एक बैचलर जिसका नाम सेलिगमैन होता है, वो अपने घर आते वक्त सेल्फ डायग्नोज nymphomaniac जोय नाम की एक लड़की को अपार्टमेंट के पीछे गली में लेटा हुआ पाता है, जिसे शायद बुरी तरह पीटा गया है। वह उसे अपने घर ले आता है और चाय पिलाता है। लड़की को होश आने पर वो उसे एहसास दिलाता है कि अब वो सुरक्षित है। जोय नाम की लड़की उसे अपने जीवन से रिलेटेड बातें सुनाने लगती है और सेलिगमैन ध्यान से सुनता है क्योंकि जोय उसे अपने कामेच्छापूर्ण जीवन की कहानी सुनाती है। सेलिगमैन एक हाईली एजुकेटेड लेकिन क्लिस्टर्ड आदमी है। वह जोय की कहानियों को सुनकर उन्हें जोड़ता है और उनका विश्लेषण करता है। फिल्म में जोय अपने सभी पास्ट के एक्सपीरियंसेस सेलिगमैन को बताती है, जिस वजह से कभी फिल्म में सेलिगमैन और जोय आमने सामने बात करते हुए दिखते हैं और कभी जोय के फ्लैशबैक आते रहते हैं। जोय अपने बचपन के दौरान अपने असामयिक यौन आकर्षण के बारे में बात करके अपनी कहानी शुरू करती है। उसके पिता क्रिश्चियन स्लेटर एक ट्री लविंग डॉक्टर हैं जिन्हें वह बहुत प्यार करती है, जबकि उसकी माँ कोनी नीलसन है। जोय अपनी माँ को कोल्ड बिच कहकर डिस्क्राइब करती है। किशोर अवस्था में जोय ने जेरोम नाम के एक मनमाने युवक के साथ अपनी वर्जिनिटी खो दी थी। जोय बताती है कि उसकी लाइफ का ये पहला सेक्सुअल एनकाउंटर होता है, जबकि सेलिगमैन ऑब्जर्व करता है कि जेरोम ने जोय के साथ तीन बार वेजाइनल और पांच बार एनल पेनिट्रेशन किया था, जो कि फिबोनाची सीक्वेंस जैसा दिखाई देता है।
कई साल बाद जोय एक ट्रेन यात्रा के दौरान अपने दोस्त बी के साथ एक कंपटीशन रखती है और वो ये कि दोनों में से जो लड़की ट्रेन के स्टेशन तक पहुंचने तक सबसे अधिक यात्रियों के साथ सेक्स करेगी वो चॉकलेट मिठाई का एक बैग जीत जाएगी। दोनों ही लड़कियां इस शर्त को मान लेती हैं और फिर कई पुरुषों के साथ शौचालय में यौन संबंध रखने के बाद जोए एक प्रथम श्रेणी की बर्थ में एक एस नाम के यात्री को ब्लोजॉब देकर इस शर्त को जीत जाती है। इसके बाद जोए और सेलिगमैन के बीच बात होती है कि रगेलच और पेस्ट्री खाने के लिए केक कांटे का उपयोग करने वाले पुरुषों में मर्दानगी की कमी होती है। इसके बाद जोए बताती है कि फिर हमने यानी मैंने और बी ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक क्लब बनाया जिसको हमने the little flock नाम दिया, जो इस सोच के साथ काम करता है कि प्रेम और वासना के रिश्तों को समाज के निर्धारण से मुक्त कर देना चाहिए। कुछ दिनों तक मेडिकल की स्टडी के बाद जोए एक युवा एडल्ट के रूप में मेडिकल स्कूल भी छोड़ देती है और एक प्रिंटिंग कंपनी में सेक्रेटरी के रूप में काम करने लग जाती है। और यहाँ जोए कई सहकर्मियों के साथ सोती है। जब जोए सेलिगमैन को ये बताती है कि उसने आखिरी बार अपने पिता को कब देखा था, कैंसर से मरने के बाद वह अस्पताल में उससे मिलने वाली अकेली थी। जोए के पिता ने उसे अपनी मां की बदनामी नहीं करने के लिए कहा क्योंकि वो अस्पतालों से डरती है। अपने पिता की पीड़ा से अपना ध्यान हटाने के लिए जोए अस्पताल में कई लोगों के साथ संभोग करती है। जब वह अंत में मर जाता है तब जोए उसकी डेड बॉडी के सामने खड़ी होती है तो उसकी वेजाइना से पानी की एक बूंद उसकी जांघ से नीचे की ओर बहने लगती है और वो सेक्सुअली एक्साइटेड हो जाती है और फिर डिप्रेस्ड होकर एकदम से सुन्न पड़ जाती है। जोए आगे अपने तीन प्रेमियों के बारे में बात करती है। जोए अपने सेक्सुअल अनुभव सेलिगमैन को बता चुकी होती है और फिर अंत में जैसे ही दोनों प्रमाणिक रूप से एक दूसरे के गले लगते हैं तो भावुक सेक्स में इन्वॉल्व हो जाते हैं। सेलिगमैन के साथ जैसे ही पैशनेट सेक्स में इन्वॉल्व होती है तो जोए को यह पता चलता है कि अब वह कुछ भी महसूस नहीं कर सकती है। इसी के साथ ये फिल्म खत्म हो जाती है। फिल्म में काफ़ी सारे न्यूड सीन हैं। फिल्म फैमिली के साथ बिल्कुल भी नहीं देखी जा सकती। फिल्म सिर्फ सेक्सुअल सीन ही नहीं दिखाती बल्कि एक रोमांटिक यात्रा करवाती है जिसे देखना आपको काफ़ी हद तक सेक्सुअली मैच्योर करता है। लिस्ट की अगली फिल्म है Nymphomaniac volume two two thousand thirteen. Nymphomaniac volume two असल में nymphomaniac के पहले पार्ट के आगे की कहानी कहती है। लास्ट पार्ट में हमने देखा जोए नाम की nymphomaniac लड़की जब सेलिगमैन के साथ जैसे ही पैशनेट सेक्स में इन्वॉल्व होती है तो जोए को पता चलता है कि वह अब कुछ भी महसूस नहीं कर सकती। इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि जोए सेलिगमैन से नाराज हो जाती है और उस पर अपनी खोई हुई कामुकता की गंभीरता को नज़रअंदाज करने का आरोप भी लगाती है।
वह अपनी एसेक्सुअलिटी वर्जिनिटी की पुष्टि करता है और जोय को अपने पूर्वाग्रह की कमी का आश्वासन देता है। वह एक बार फिर से सेलिगमैन की मासूमियत उसे जोय की कहानी सुनने के लिए सबसे अच्छा आदमी बनाती है। सबसे पहले जोय और सेलिगमैन के बीच जिन मैरी के रूबलेव शैली के आइकन और पूर्वी चर्च और पश्चिमी चर्च के बीच मतभेदों के बारे में चर्चा होती है। उसके बाद जोय सेलिगमैन को अपने जीवन का एक और हिस्सा बताने के लिए तैयार हो जाती है। जोय एक युवा लड़की के रूप में एक फील्ड ट्रिप के बारे में याद करती है और कहती है कि उसे वेलेरिया मैसालिना और बेबीलोन के वेश्याओं के बारे में विजन था, क्योंकि वह लेविटेट करती है और अनायास ही ये उसका पहला संभोग होता है जो सेलिगमैन को झटका देता है, क्योंकि वह बताता है कि उसका पहला संभोग तो मात्र सुख का मजाक था। उसकी कहानी में जहां उसने पिछले पार्ट में छोड़ा था, वहां लौटने पर जोय ने यौन सुख प्राप्त करने की अपनी क्षमता खो दी थी या सेक्सुअल प्लेजर को महसूस करना छोड़ दिया था। इसी बात की चिंता करते हुए जोय संकट में पड़ जाती है। हालांकि उसे जेरोम के साथ अपने समय में एक अलग तरह का आनंद मिलता है। जब दोनों एक साथ एक बच्चे को गर्भ धारण करते हैं तो जेरोम अपनी यौन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष करता है, तो जोय उसे अन्य लड़कियों को देखने की अनुमति दे देती है। कई सालों बाद जोय को अफ्रीकी भाइयों की एक जोड़ी मिलती है और इस मुलाकात में जोय एक असफल थ्रीसम का अनुभव करती है, जिसको अनुभव करने के बाद जोय के यौन प्रयास तेजी से बढ़ने लगते हैं। बाद में जेरोम उसे अपने परिवार और के के बीच चयन करने के लिए मजबूर करता है और जोय के अंदर कामुकताएं इतनी ज़्यादा थी कि वो बाद वाले को चुनती है, यानी के को। जोय और के के बीच बनने वाले सेक्सुअल रिलेशन काफ़ी हिंसक रहे हैं, जिसके बारे में जोय ने पहले पार्ट में जिक्र किया है। इसके बाद जोय एक सामान्य जीवन की एक और एकमात्र संभावना से दूर अकेलेपन का रास्ता अपनाती है। कई सालों बाद जोय ने आनंद प्राप्त कर लिया है, लेकिन के की क्रूरता के साथ मिश्रित यौन गतिविधियों के कारण उसके सेक्सुअल पार्ट में कुछ अपरिवर्तनीय क्षति आ चुकी है। उसकी आदतों को अब उसके नए कार्यालय के आसपास के सभी लोग जानने लगे हैं। यह पूछे जाने पर कि उसने चिकित्सा में भाग लेने से इनकार क्यों किया, जो जेरोम और मार्शल को छोड़ने के बाद गर्भवती होने की बात करती है और अपने डॉक्टर से ग्यारह सप्ताह की गर्भावस्था को समाप्त करने की डिमांड करती है, यानी अबॉर्शन कराती है। लेकिन डॉक्टर जोर देकर कहता है कि वह पहले एक परामर्शदाता से बात करे, लेकिन अब उसके पागलपन अपने चरम पर होते हैं। वह सभी मामलों को अपने हाथों में लेने और खुद अबॉर्शन करने का फैसला करती है। मेडिकल स्कूल से उसने काफ़ी स्टडी की हुई है, इसलिए वो उसी ज्ञान का उपयोग करते हुए कई घरेलू उपकरणों और वायर हैंगर का उपयोग करके अपना बच्चा गिरा देती है। इसके बाद फिर से स्टोरी वर्तमान में आती है, यानी उसी जगह पर जहां जोए सेलिगमैन को अपनी स्टोरी सुना रही है। सेलिगमैन जोए द्वारा किए गए इस तरह के अबॉर्शन की बात को सुनकर चौंक जाता है और फिर सही या गलत को लेकर जोए और सेलिगमैन में काफ़ी बहस होती है। आगे की फिल्म में काफ़ी दिलचस्प और सेक्सुअल सीन देखने को मिलते हैं। हमारी लिस्ट की अगली फिल्म है ब्लैक स्नेक मॉन।
एक घंटे छप्पन मिनट की एक म्यूजिकल ड्रामा फिल्म है जो दो हज़ार छह में रिलीज हुई थी। I am D B पर छह पॉइंट नौ की रेटिंग वाली इस फिल्म को क्रैग ब्रीवर ने डायरेक्ट किया है। Samuel L Jackson, Christina Ricci, Justin Timberlake ने मुख्य किरदार अदा किए हैं। फिल्म दो मुख्य पात्रों पर केंद्रित है। पहला है लाजर रेड, जो एक गहरा धार्मिक किसान और पूर्व ब्लूज गिटार वादक है, और दूसरा है रॉय डूले, जो एक युवा सेक्स एडिक्ट लड़की है। लाजर की पत्नी और उसके भाई के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा है, जिससे वह घुटा हुआ और क्रोधित हो गया था। रॉय के प्रेमी Ronnie Morgan एक नौ छह वीफील्ड आर्टिलरी ब्रिगेड में टेनेसी नेशनल गार्ड के लिए रवाना हो चुका है और उसके जाने के बाद रॉय नशीली दवाओं का सेवन शुरू कर देती है। रॉय की एक मुलाकात के दौरान रोनी का दोस्त गिल मार्टिन उसका फायदा उठाने की कोशिश करता है। वह उसकी इस ओछी हरकत पर हंसती है और उसकी तुलना हाउसी पुरुष से करती है, जिसके कारण गिल रॉय को बुरी तरह मारता है और उसे मरा हुआ समझकर गिल रॉय को रोड पर छोड़कर चला जाता है। रॉय इंजर्ड हालत में केवल शर्ट और पैंटी पहनकर सड़क के किनारे पड़ी रहती है। लाजर अगली सुबह सड़क के बगल में रॉय को बेहोश पाता है और उसे वापस स्वास्थ्य के लिए एक नर्स के घर ले आता है। लाजर इसके बाद
लाजर इसके बाद तेहरान नाम के एक बंदे को देखने जाता है, क्योंकि लाजर ने सोचा था कि उसने ही रॉय नाम की इस लड़की को पीटा होगा। कई दिनों के बाद रॉय स्टेबल होती है। कभी वो बुखार से ग्रस्त है तो कभी इंसोम्निया से, और कई बार तो लाजर से भागने की कोशिश भी करती है। वह उसे भागने से रोकने के लिए उसे रेडिएटर में जंजीर से बांध देता है। रॉय भागने का प्रयास करती है और यहाँ तक कि एक किशोर लड़के के साथ वो सेक्स भी कर लेती है जो लाजर के खेत में मजदूरी करता है। वह अंततः अपनी स्थिति को सहन करने के लिए वापस आ जाती है। लाजर उसे पहनने के लिए एक रूढ़िवादी पोशाक खरीदता है, उसके लिए गिटार बजाता है और उसे घर का बना हुआ खाना खिलाता है। लाजर के पादरी और करीबी दोस्त आर एल लाजर के घर आते हैं और उन्हें पता चलता है कि लाजर ने रॉय को कैद किया हुआ है। पादरी लाजर के साथ तर्क करने की कोशिश करता है और फिर सभी सामूहिक भोजन करते हैं। इस बीच रॉय का प्रेमी रोनी मार्गन अपने गंभीर चिंता विकार के कारण नेशनल गार्ड से छुट्टी मिलने के बाद शहर में वापस आ जाता है। रॉय की तलाश करते हुए वह गिल से मिलता है और सूचित करता है कि जब भी तुम सिटी से बाहर होते हो रॉय तुम्हें चीट करती है। अंत में रोनी गिल पर हमला करता है, उसका ट्रक चुराता है और रॉय की तलाश जारी रखता है। फिल्म में क्या रोनी अपनी प्रेमिका रॉय को खोज पाएगा या नहीं, यही फिल्म की कहानी है। हमारी लिस्ट की अगली फिल्म है the names of love. एक घंटे चालीस मिनट की एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो दो हज़ार दस में आई थी। I am D B पर सेवन पॉइंट टू की रेटिंग वाली इस फिल्म को माइकल लेकलर्क ने डायरेक्ट किया है। फिल्म में जैक्वेस गैम्बलिन और सारा फॉरेस्टियर ने मुख्य किरदार अदा किए हैं। असल में ये फिल्म एक सेमी बायोग्राफिकल डॉक्यूमेंटिंग फिल्म है। ये फिल्म एक ऐसी महिला के जीवन का डॉक्यूमेंट है जो दक्षिणपंथी व्यक्तियों और रूढ़िवादी मुसलमानों को प्रभावित करने के लिए सेक्स को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल करती है। बाहिया बेनम हौद नाम के इस किरदार को फिल्म में सारा फोरेस्टियर ने बखूबी निभाया है। इस महिला के जीवन में बिखराव है और ये एक फ्री स्पिरिटेड महिला है। फिल्म में हम देखते हैं कि ये महिला लेफ्ट विंग एक्टिविस्ट के तौर पर काम करती है और अपने राजनीतिक विरोधियों के साथ सोती है और उनकी सेक्सुअल डिज़ायर पूरा करती है और फिर उनसे अपने पॉलिटिकल फ़ायदे उठाती है और उन्हें मैनिपुलेट करती है। इसी क्रम में वो अपने काम और अपने जीवन से खुश होती है, लेकिन फिर एक दिन उसकी मुलाकात आर्थर मार्टिन से होती है और उससे मिलने के बाद उसका पूरा जीवन बदल जाता है। हमारी लिस्ट की अगली फिल्म है हॉरिबल बॉसेस। एक घंटे अड़तीस मिनट की ये फिल्म कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हुई थी। I am D B पर छह पॉइंट आठ की रेटिंग वाली इस फिल्म को सीथ गॉर्डन ने डायरेक्ट किया है। फिल्म में Jason Bateman, Charlie Day, Jason Sudeikis, Jennifer Aniston ने मुख्य किरदार अदा किए हैं।
निक हेड्रिक्स और डेल ऐसे दोस्त हैं जो अपने बॉसेस से घृणा करते हैं। निक सैडिस्ट डेव हॉर्कन के लिए एक वित्तीय फर्म में काम करता है जो महीनों तक निक के लिए संभावित पदोन्नति की सिर्फ मीठी मीठी गोली देता है, जबकि उसका दोस्त डेल एक दंत चिकित्सक सहायक है जिसका उसकी मालिक डॉक्टर जूलिया हैरिस द्वारा यौन उत्पीड़न किया जा रहा है। उसकी डॉक्टर बॉस उसकी मंगेतन स्टेसी को यह बताने की धमकी देती है कि उसने उसके साथ सेक्स किया है और अगर डेल इससे बचना चाहता है तो उसे उसके साथ लगातार सेक्स करते रहना पड़ेगा। निक और डेल के दोस्त अकाउंटेंट कर्ट बकमैन एक रासायनिक कंपनी में जैक पॉलिट के लिए काम करने का आनंद लेते हैं, लेकिन जैक की अप्रत्याशित रूप से दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो जाने के बाद कंपनी को जैक के कोकीन के आदी बेटे बॉबी द्वारा चलाया जा रहा है, जिसकी उदासीनता और अक्षमता के कारण कंपनी के भविष्य को खतरा है। रात में अधिक शराब पीकर कर्ट मजाक में सुझाव देता है कि यदि उसके बॉस अब आसपास नहीं होते तो उनका जीवन और अधिक सुखी होता। शुरू में हिचकिचाते हुए वे अंततः अपने बॉसेस को मारने के लिए सहमत हो जाते हैं। एक हिटमैन की तलाश में तीनों डीन मदरफकर जॉन से मिलते हैं, जो एक पूर्व अपराधी है जो तीनों की हत्या सलाहकार बनने के लिए सहमत हो जाता है। जोन्स का सुझाव है कि निक, कर्ट और डेल को एक दूसरे के मालिकों को मार देना चाहिए ताकि काम तरीके से हो सके और ऐसे में मौतों को दुर्घटना दिखाना आसान हो सकेगा। इसके बाद फिल्म में यही दिखाया जाता है कि कैसे ये तीनों दोस्त मिलकर अपने अपने बॉसेस को मारने का प्लान बनाते हैं। क्या वो अपने बॉसेस को मार पाते हैं या नहीं, यही फिल्म की कहानी है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही दिलचस्प वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।